नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं dharm और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. dharm के इस अंक में हम चर्चा करेंगे आपके आने वाले सप्ताह की। ये समझने की कोशिश करेंगे कि आपका आने वाला सप्ताह कैसा बीतेगा, कितना अच्छा होगा, कितना बुरा होगा, कितनी मुश्किलें आएंगी और कितने फायदे होंगे। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि इस सप्ताह की सबसे ज्यादा खास और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात क्या है। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं आपके राशियों के साप्ताहिक भविष्यफल की। बात सबसे पहले मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए आने वाले सप्ताह में पारिवारिक दायित्वों की कमी नहीं दिखाई देती। आपके तमाम पारिवारिक दायित्व बढ़ेंगे, आपको उठाने भी पड़ेंगे, तैयार हो जाइए। आपके नौकरी के मामले में, आपके जीवन के मामले में, करियर के मामले में प्रेशर दिखाई दे रहा है। तमाम दबाव भी सप्ताह में दिख रहा है जिसको सावधानी पूर्वक हैंडल करना होगा। लेकिन एक बात निश्चित है कि सप्ताह में धन के लेन देन के मामले में आपको खूब फायदा होगा। पैसे कमाने में, पैसे पाने में कहीं कोई मुश्किल नहीं है। और सप्ताह के अंत तक आते आते अचानक यात्रा पर जाना पड़ सकता है, तो उसके लिए तैयार रहेंगे। इस सप्ताह की नौ तारीख और दस तारीख आपके लिए बेहद शुभ होगी, बहुत अच्छी होगी। वृष राशि। देखिए, वृष राशि वालों को मैं कहूंगा कि रिश्तों को लेके परिवार में विवाद पैदा ना करें, क्योंकि इस सप्ताह ऐसा लग रहा है कि आपस में जो अपेक्षाएं हैं, जो एक दूसरे को लेके एक्सपेक्टेशन है, उसको लेके कि तुमने ऐसा नहीं किया, तुमने वैसा नहीं किया, इसको लेके बेवजह विवाद हो सकता है, तो जरा सा ध्यान देंगे। वाहन दुर्घटना को लेके सचेत रहेंगे। अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो भी और नहीं चलाते हैं तो भी वाहन के मामले में लापरवाही नहीं करेंगे। मुश्किलों के इस दौर में एक बात बहुत अच्छी होगी, वो ये है कि आपका मन ईश्वर की तरफ झुकेगा और ये बात आपके लिए बेहद राहत की है, बहुत अच्छी है। किसी बुजुर्ग का सहयोग भी आपको मिलता हुआ दिखाई देगा और इस सहयोग की बदौलत आप जीवन में आगे बढ़ते चले जाएंगे, आपको मुश्किलों का समाधान मिलता चला जाएगा। इस सप्ताह की आठ तारीख और चौदह तारीख आपके लिए बहुत शुभ है, बहुत अच्छी है। मिथुन राशि। सप्ताह में बेवजह बिना प्रयास के आपको पैसे मिलते हुए रहेंगे, तो ये सप्ताह पैसों के मामले में बड़ा अच्छा है। आकस्मिक धन का लाभ होता रहेगा और कुछ ऐसा घटेगा, कुछ ऐसा होगा जिससे आपके परिवार में मंगल कार्य होगा।
नौकरी के मामलों में, करियर के मामलों में इंप्रूवमेंट होगा, बेहतरी होगी, चिंता बिल्कुल ना करें। और ऐसा लगता है कि सप्ताह के अंत तक आते आते कोई अच्छी खबर मिलेगी और ये खबर आपके नौकरी से जुड़ी हुई है, आपके नौकरी के लिए बेहद अच्छी है, बहुत शुभ है। खुश रहिए। मिथुन वालों के लिए सप्ताह बहुत सुंदर है। इस सप्ताह की ग्यारह तारीख और बारह तारीख आपके लिए बेहद अच्छी है। कर्क राशि, अगर कोई मुकदमा है, कोई विवाद है, कोई डिस्प्यूट है, तो उसमें थोड़ी सी देरी होने की संभावना दिखाई देती है, अभी थोड़ा सा विलंब होगा। और सेहत के मामले में कोई खास दिक्कत तो खैर नहीं है, लेकिन हड्डियों में दिक्कत हो सकती है। आपके हड्डियों में, कमर में, पीठ में दर्द हो सकता है, जिससे आप परेशान हो सकते हैं। धन के खर्च को लेकर थोड़ी मुश्किल होगी। धन के खर्च को लेकर सावधानी अगर आप बनाए रखें तो बहुत अच्छा होगा। रोजगार में बदलाव की संभावनाएं चल रही हैं। जिस दौर से आप गुजर रहे हैं, ऐसा लगता है कि आने वाले सप्ताह में आपकी नौकरी में बदलने की दिशा में तमाम चीजें बहुत अच्छी होंगी और मनचाहे जगह पर आप नौकरी बदल पाएंगे। सिर्फ इतना ध्यान रखेंगे कि जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करेंगे। इस सप्ताह की आठ तारीख और नौ तारीख आपके लिए बेहद शुभ होगी। सिंह राशि, वैसे तो कुछ खास दिक्कत नहीं है इस सप्ताह में, लेकिन आलस्य आपका सबसे बड़ा शत्रु है, इस बात को याद रखिएगा। इस सप्ताह में आलस्य से लबालब भरा हुआ दिखाई दे रहा है। यह भी लग रहा है कि इस सप्ताह में आलस्य के बावजूद परिवारजनों के साथ आपकी मधुरता बढ़ेगी, जीवन साथी के साथ आपका तालमेल थोड़ा अच्छा होगा, इंप्रूव करेगा और धन और उपहार की प्राप्ति भी अवश्य होगी। सप्ताह के अंत तक जाते जाते परिवार में कोई मंगल कार्य होगा, कोई खुशहाली आएगी, कोई खुशी की खबर मिलती हुई आपको दिखाई देगी। सप्ताह बहुत अच्छा है, लेकिन आलस्य करके किसी बड़े मौके को मत गंवा दीजिएगा, वरना आप दिक्कत में आ जाएंगे। इस सप्ताह की दस तारीख और तेरह तारीख आपके लिए बेहद अच्छी है, बहुत शुभ है। कन्या राशि, धन, सम्मान और उपहार की प्राप्ति हो रही है इस सप्ताह में। थोड़े से प्रयास से आप देखेंगे सप्ताह बड़ा अच्छा रहेगा, बड़ा इंटरटेनिंग रहेगा। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह के बारे में बात कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, तो इस सप्ताह आपकी शादी तय हो जाएगी। कोशिश जरा जोर से करिएगा। पिछले दिनों आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य बड़ा अच्छा नहीं रहा है, लेकिन इस सप्ताह उनकी सेहत में सुधार होगा और उससे घर का माहौल बड़ा अच्छा हो जाएगा। इस सप्ताह में पैसे पाने के लिए किस्मत का साथ नहीं मिलेगा। इस सप्ताह में धन मिलेगा तो जरूर, लेकिन बड़ी मेहनत करनी होगी तभी धन मिलेगा। धूप में पसीना बहाएंगे तो यकीनन शाम तक लक्ष्मी पाएंगे। सप्ताह आपके लिए कुल मिला जुला के अच्छा है, चिंता बिल्कुल ना करें। और इस सप्ताह की बारह और तेरह तारीख आपके लिए बेहद अच्छी है।
तुला राशि, जीवन साथी का सहयोग आपको मिलता हुआ दिख रहा है इस सप्ताह में, और बहुत सारी मुश्किलों से हमारा अपना जीवन साथी ही सलाह दे के हमें निकाल सकता है, निकाल लेता है, जहां पर आपको सहयोग मिलता हुआ दिख रहा है। आपके माता पिता का, खासतौर से जो माता की सेहत बिगड़ी हुई थी, उनका स्वास्थ्य इंप्रूव करता हुआ दिखाई दे रहा है। नौकरी में प्रमोशन के सुंदर योग भी बन रहे हैं। आपके नौकरी में पदोन्नति भी इस सप्ताह में दिख रही है और अचानक धन की प्राप्ति के साथ आप मुश्किलों से बाहर भी निकल रहे हैं। लेकिन जरा सा धन के खर्चे पर अगर आप लगाम रखें, जरा कंट्रोल बनाए रखें तो बेहद सुंदर होगा। इस सप्ताह की आठ तारीख और चौदह तारीख आपके लिए बेहद अच्छी होगी, बेहद शुभ होगी। वृश्चिक राशि, कोई पुरानी समस्या आपकी हल होती हुई दिखाई देती है। लगता है जो समस्या बहुत दिनों से आपको परेशान की हुई थी वो समस्या भी गायब होगी और आपका सिक्का, आपका नाम मजबूती से जम जाएगा। कोई नया वाहन आप खरीद सकते हैं, ऐसा भी लगता है। गाड़ी खरीदना चाहते हैं, बिल्कुल खरीद लें। रुके हुए तमाम काम भी आपके पूरे होंगे। रुके हुए काम के पूरा होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। सेहत में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, हालांकि आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, कोल्ड कफ की चपेट में आ सकते हैं, इसका आप ध्यान रखेंगे, इस मामले में लापरवाही नहीं करेंगे। इस सप्ताह की दस और ग्यारह तारीखें आपके लिए बहुत अच्छी हैं, बहुत शुभ रहेंगी, बहुत सुंदर रहेंगी। धनु राशि, देखिए जीवन में वो दौर आ गया है आपके जब आपको जीवन में थोड़ा मधुरता का अनुभव होगा, चीजें थोड़ी स्वीट दिखाई देंगी, क्योंकि जीवन में प्रेम की शुरुआत हो सकती है। तो जीवन में प्रेम शुरू होगा और नौकरी में प्रमोशन का वक्त शुरू होगा। नौकरी में प्रमोशन के योग भी बन पा रहे हैं। शिक्षा के स्तर में भी सुधार होता हुआ दिखाई देता है। आपके एजुकेशन का लेवल भी बहुत अच्छा होगा और इस सप्ताह आपका मन खूब प्रसन्न रहेगा, खूब अच्छा रहेगा। तो जब मन अच्छा है, चीजें अच्छी हैं, तो आप भी क्रोध में आके उत्तेजित होकर चीजों को खराब नहीं करेंगे। बारह और तेरह तारीखें इस सप्ताह की बहुत आपके लिए अच्छी हैं, बहुत शुभ हैं। मकर राशि, इस सप्ताह आपको पैसे की दिक्कत बिल्कुल नहीं है। फाइनेंशियली आप बहुत अच्छा करेंगे, आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा। आपके कारोबार में विस्तार के योग बनते हैं। अगर आप कारोबारी हैं, व्यापारी हैं, तो कारोबार को सुधार करने के लिए आप आगे बढ़ेंगे, कोशिश करेंगे। और इस अगर कोई मुश्किल आती है, कठिनाई आती है, तो कठिन दौर में माता पिता का सहयोग मजबूती से आपके साथ बना रहेगा। और बेहतरीन बात यह है कि तमाम चीज़ों को, तमाम जिम्मेदारियों को जो आपके सामने आती जाएंगी, आप उसको बखूबी निभाते जाएंगे। सप्ताह थोड़ा प्रेशर वाला तो है, लेकिन हर चीज़ को जब पार कर लेंगे तो सप्ताह आनंद से भर जाएगा। इस सप्ताह की तेरह तारीख और चौदह तारीख आपके लिए बेहद शुभ है।
कुंभ राशि, संपत्ति खरीदना चाहते हैं लेकिन जल्दबाजी से बचें, क्योंकि संपत्ति के पुराने मामले ही सुलझ रहे हैं अभी। इस सप्ताह उन्हीं को सुलझने दीजिए, नई प्रॉपर्टी ना खरीदें। नौकरी में प्रमोशन हो सकता है, कुछ ऐसा मिल सकता है जिसके लिए बहुत दिनों से आप कामना कर रहे थे। और आपके परिवारजनों के साथ, प्रियजनों के साथ आपके मतभेद दूर होंगे, सुलझ जाएंगे, खुश हो जाइए। जो आपके शत्रु हैं, जो आपके विरोधी हैं, अब आपके सामने खड़े नहीं होंगे, पूरी तरह से वो परास्त हो जाएंगे, नेस्तो नाबूद हो जाएंगे। तो खुश हो जाइए, लेकिन याद रखिए जो कुछ भी हो रहा है ये ईश्वर की कृपा है, उनका धन्यवाद व्यक्त करिए। इस सप्ताह की नौ और दस तारीख आपके लिए बेहद शुभ होगी। मीन राशि, आपकी सेहत ठीक होती जाएगी, सेहत को लेकर कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्वास्थ्य आपका लगातार बेहतर होता हुआ दिखाई देगा। और साथ ही साथ आपके संतान पक्ष की चिंता भी दूर हो जाएगी, संतान पक्ष की चिंता बिल्कुल ना करें। नौकरी की समस्या भी दूर होगी, नौकरी में पैसों को लेके, बॉस के साथ तालमेल को लेके मुश्किलें थीं, इस सप्ताह से वो तमाम चीज़ें ठीक हो रही हैं और इस सप्ताह से आप तमाम चीज़ों को रास्ते पे ला रहे हैं। लेकिन मीन वालों को सप्ताह के अंत में लंबी यात्रा के लिए तैयार रहना है, क्योंकि ये लंबी यात्रा आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस सप्ताह की ग्यारह तारीख और चौदह तारीख आपके लिए बेहद शुभ होगी, बहुत अच्छी होगी। चलिए अब जान लीजिए इस सप्ताह की खास बात क्या है। इस सप्ताह की नौ तारीख को, नौ मई को अक्षय तृतीया है। अक्षय तृतीया के दिन सामान्यतः हम सोना चांदी खरीदते हैं, लेकिन उससे भी बड़ा मामला आपको बताते हैं कि अक्षय तृतीया के दिन घर में भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की संयुक्त पूजा करिए, ज्वाइंट उपासना करिए और साथ ही साथ किसी निर्धन व्यक्ति को धातु का दान करिए। सोने का, चांदी का, पीतल का, स्टील का, लोहे का दान नहीं करेंगे, तो धातु और धातु की बनी हुई चीजों का दान करेंगे अक्षय तृतीया के दिन किसी भी समय दिन में। ऐसा करने से पूरे वर्ष आपको धन और समृद्धि का अभाव नहीं होगा। तो आज के लिए dharm में बस इतना ही। हम आशा करेंगे कि आपका आने वाला सप्ताह शुभ हो, शुभकारी हो और मंगलमय हो। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए aajtak. नमस्कार।